पेनियर बाय ट्रेड बेलेट से जब हम पैसा ट्रांसफर करते हैं, send to bank पर तो दोस्तों जो यहाँ पर balance है, in process, दोस्तों आप देख सकते हो, पैसा जो है मारा पेंडिंग में पढ़ जाता है, यहाँ पर प्रिक्रिया जारी कर दी जाती है, कि bank account में पैसा ट्रांसफर हो रहा दोस्तों यहाँ पर पैसा जो है ट्रांसफर कब तक होगा और कितना समय लगने बाला है आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों अगर आप हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को दबा दें जिससे आने वाला वीडियो आप तक सबसे पहले आएगा जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो मैंने यहाँ पर 5516 रुपे अपने बेंक अकाउंट में ट्रांसफर किये सेंट टू बेंक में तो दोस्तों यहाँ पर ट्रेड बेलेट से पैसे ट्रांसफर करते ही पैसा जो है यहाँ पर पैंडिंग में पढ़ गया है आप दे देख सकते हो तो दोस्तों हमें डरने की जरूरत नहीं है 24 घंटे के अंदर जो पैसा है इन प्रोसेस में पढ़ गया है दोस्तों पैंडिंग में पढ़ा है हमारे बेंक अकाउंट में 24 घंटे के अंदर पैसा ट्रांसफर हो जाएगा बेंक अकाउंट में दोस्तों अगर आपका भी in process payment दिखा रहा है तो आपको डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं है आपके 24 घंटे के अंदर आपके account में transfer हो जाएंगे जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो मेरे 516 रुपे इन process में पड़े हुए थे अब आप देख सकते हो जो ही आपर success दिखाने लगा है पहले दोस्तों यहाँ पर in process दिखा रहा था जो money थी यहाँ पर pending में पड़ी हुई थी तो दोस्तों अब आप देख सकते हो success दोस्तों 5516 रुपे हैं हमारी bank account में transfer हो चुके हैं यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो in process की जगे पर success लिखके आ रहा है तो दोस्तों आपक आपके account में transfer हो जाएगा दोस्तों आपको बिल्कुल डरने की ज़रूर नहीं है यहाँ पर आपका payment जो है सुरुषचित आपके account में आ जाएगा यहाँ पर मेरा भी 516 रुपे जो है इन process दिखा रहा था अब मेरे account में transfer हो गया है दोस्तों पेनियर बाय banking service में किसी भी तर हमारे bank account या trade wallet में आ जाता है तो दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दें मिलते हैं फिर कोई नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाय बाय